नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 14 दिसंबर 2021 और देख लेते हैं Indian Express की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। देखो, फ्रंट पेज पे ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है जिसको इन डेप्थ हमें स्टडी करना हो। जैसे कि एक तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने काशी कॉरिडोर अपनी तरफ से लॉन्च किया है, ठीक है ना, फ्लैग ऑफ किया है, स्टार्ट किया है। तो बेसिकली इसमें वही चीज़ है कि चाहे कितने भी अटैक हुए हो, India ने अपनी रेजिलियंस शो की है। तो उसी चीज़ के लिए तीन रेजोल्यूशन लिए गए यहाँ पर। उनमें एक तो क्लीनलीनेस जो कि स्वच्छ भारत मिशन उसी का पार्ट है, क्रिएशन कुछ नया बनाते रहना, और सेल्फ रिलायंस कि हम आत्मनिर्भर बनना चाहते हैं। तो ये तीन चीज़ें हैं यहाँ पर, तीन जो कहते हैं ना, एक त्रिमंत्र लिया गया है बेसिकली, ठीक है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में एक टेरर अटैक जिसकी वजह से दो पुलिस मैन्स की डेथ हो गई, पुलिस मैन की डेथ हो गई और 14 इंजर्ड हो गए। तो बेसिकली पुलवामा में जो अटैक हुआ था, ठीक है ना, पुलवामा में जो कार बॉम्ब ब्लास्ट किया गया था जिसमें 40 सीआरपीएफ पर्सनल्स की डेथ हो गई थी फरवरी 2019 में। उसके बाद में एक और वो इंसिडेंट एक तो, और ये जो अगस्त 2019 को जो एब्रोगेट किया गया था जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस और जम्मू कश्मीर को डिवाइड करके दो यूटीज़ में कन्वर्ट कर दिया था। उसके बाद में ये पहला इंसिडेंट है कि जब कोई टेरर एक्टिविटी यहाँ पर देखी गई हो कश्मीर वाले एरिया में, बड़ी कोई टेरर एक्टिविटी, ठीक है। तो ऐसे में ये बस जा रही थी, बस पे अटैक कर दिया उन्होंने। और डाउट है जैश ए मोहम्मद पे कि जैश के जो लड़ाके थे उन्होंने इस अटैक को अंजाम दिया है, ठीक है। इसके आगे यूके में देखो एक फर्स्ट ओमिक्रॉन डेथ जो है वो ट्रेस हो चुकी है कि ओमिक्रॉन जो वायरस का जो वेरिएंट है, कोविड का जो वेरिएंट ओमिक्रॉन है, उसकी वजह से एक डेथ हो चुकी है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में डिलिमिटेशन को लेकर के जो पैनल कॉन्स्टिट्यूट हो रहा है उसने देखो मीटिंग बुलाई है जिसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर्स भी पार्टिसिपेट करेंगे। तो देखते हैं आगे डिलिमिटेशन में देखो कॉन्स्टिट्यूएंसीज की जो पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग बाउंड्रीज फिक्स कर दी जाती है जिससे कि बाद में इलेक्शन ईजिली कंडक्ट हो सकें। इसके आगे एक जो न्यूज़ है वो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इन्फ्लेशन नवंबर में 4.9% तक गई, ठीक है। तो इसमें मुद्दा क्या आ जाता है कि भाई आपने देखा कि जो एक्साइज ड्यूटी थी फ्यूल पे वो, या फिर आप देख सकते हो वैट वैल्यू एडेड टैक्स जो कि स्टेट गवर्नमेंट्स ने अप्लाई कर रखा है, तो उसमें भी दोनों में रिडक्शन देखने को मिला था, ठीक है, फ्यूल पे। उसके बावजूद भी इन्फ्लेशन 4.91% है जो कि हल्की सी राइज हुई है as compare to October month. तो इसके पीछे वजह, बस वजह वही है कि सप्लाई साइड अभी भी कंस्टेंट चल रहे हैं और और डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। वैसे देखा जाए बहुत ज़्यादा का मतलब डिमांड ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा तो बहुत ज़्यादा हो जाती है, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा जा सकती थी। पर 4.91 जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा आरबीआई को दिया गया जो टारगेट है इन्फ्लेशन रेट का फोर प्लस माइनस टू परसेंट का, जिसको ओवरऑल हम बोल सकते हैं दो से छः परसेंट का जो बैंड दिया हुआ है उस बैंड में ही रिलाई कर रहा है। तो वैसे तो इतनी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, पर हाँ इन्फ्लेशन जो है वो राइज हुई है अक्टूबर मंथ के कंपैरिजन में, ये बताया है। इसमें एक तो सप्लाई साइड शॉर्टेज की वजह से और इसके अलावा जो प्राइस राइज है उसका प्रेशर, इनपुट प्राइस ज़्यादा, ठीक है, उसकी वजह से। तो ये कुछ मुद्दे थे फ्रंट पेज के, यहीं पे ख़त्म हो गए। आगे चलते हैं। फिर एक न्यूज़ यहाँ पर है कि कल मिस यूनिवर्स कंपटीशन फाइनल था, तो उसमें इंडिया की हरनाज संधू, इन्होंने मिस यूनिवर्स का जो सेवेंटीथ एडिशन है वो जीत लिया है। बेसिकली ये मानो 21 साल बाद में इंडिया को मिस यूनिवर्स अवार्ड मिला है और 21 साल पहले जो मिला था वो लारा दत्ता को मिला था, ठीक है। तो हरनाज संधू, ये ज़रूर आप ध्यान रखें। और ये जो प्रोग्राम था ये इसराइल में ऑर्गेनाइज हुआ था और वहीं पे फिर इनका नाम फाइनल हुआ। ओके, तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर था। आगे चलते हैं। फिर देखो हम पेज नंबर पाँच पर हैं, वहाँ पर एक न्यूज़ ये है कि सुप्रीम कोर्ट में एक प्ली लगाई गई है, है ना, एक प्ली लगाई गई है जिसमें यह है कि गिग वर्कर्स को भी कुछ बेनिफिट देने चाहिए। अब सुप्रीम कोर्ट ने इस पर गवर्नमेंट के Opinion मांगे हैं। गिग वर्कर्स आपको पता होने चाहिए कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जो काम करने के लिए जो लोग अपॉइंट होते हैं उनको गिग वर्कर्स बोलते हैं। और जैसे ही एक प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है तो प्रोजेक्ट के बाद में फिर उनको फायर कर दिया जाता है या फिर उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो ख़त्म हो जाता है, तो अब उनको नई जॉब ढूंढनी पड़ती है। तो बेसिकली गिग वर्कर्स का एक एग्जाम्पल है फूड डिलीवरी सिस्टम में काम करने वाले जो टैक्सी एप्लीकेशन है, जैसे जोमेटो हो गई, उबर हो गई, ओला हो गई, इनमें जो लोग काम करते हैं उन लोगों के लिए सेफ्टी नेट अवेल करने के लिए एक पिटीशन फाइल की गई थी। और पिटीशन फाइल की गई थी किसके द्वारा? The Indian Federation of App Based Transport Workers, I F A T. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ इसकी फुल फॉर्म, मतलब इसकी रिपीट करता हूँ full form, that is the Indian Federation of App Based Transport Workers. तो इन्होंने अपनी तरफ से रिक्वेस्ट डाली कि भाई सोशल सिक्योरिटी की तो इनको भी ज़रूरत है। तो इस बात के लिए सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अपनी Opinion मांगी है, ठीक है। वैसे आपको पता होगा कि सोशल सिक्योरिटी कोड पार्लियामेंट ने 2020 में ही पारित कर दिया था, सोशल सिक्योरिटी कोड, ठीक है। पर अभी तक क्या है, प्रॉपर लेजिस्लेशन या फिर आप कह सकते हो रूल्स फॉर्मुलेट नहीं हो पाए हैं, तो ये जो कोड है अभी भी इम्प्लीमेंट नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो देखने वाली बात यह है कि आगे क्या प्रोसीडिंग्स जाती है इस पर्टिकुलर मुद्दे पर। आगे चलते हैं। फिर आ गए हम वर्ल्ड पेज पे। वर्ल्ड पेज पे देखो यूएई की विजिट पे इसराइल के प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, जिनका नाम है नेफ्ताली बेनेट, ये पहले प्राइम मिनिस्टर है इसराइल के जो कि यूएई की विजिट पे गए हैं। और अब्राहम अकॉर्ड के बारे में ऑलरेडी हमने देख लिया था कि यूएई और इसराइल के बीच में यूएसए की मीडिएशन के बेसिस पे एग्रीमेंट साइन हुआ, जिसको अब्राहम अकॉर्ड बोला जाता है। उसी के बेसिस पे इन दोनों कंट्रीज़ के बीच की रिलेशन है वो ठीक हो रही है। और ओमिक्रॉन के जो वेरिएंट हैं अब जो केसेस हैं वो लगभग हर एक देश में बढ़ते चले जा रहे हैं। चाइना में भी केस आ गया है, यूके में एक जने की डेथ भी हो गई, ये भी हमने देखा। फिर यहाँ पर एक न्यूज़ है कि चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है ना, उसमें जो पैसा इन्वेस्ट हो रहा है उसमें डिक्लाइन देखने को मिला है। और पर्टिकुलर बात की जाए तो अफ्रीकन कंट्रीज़ को जो सपोर्ट देने की बात की जा रही थी चाइना के द्वारा, उसमें कमी देखने को मिल रही है। तो इसको हम डिटेल में देखते हैं। तो बात कुछ ऐसी है कि चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जिसमें इन्वेस्टमेंट जो लेवल पे चल रहा था, क्योंकि ये 2013 में चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने लॉन्च किया था, जिसमें उनका टारगेट था South East Asia, Central Asia, Gulf region, Africa, Europe, इन सभी को एक लैंड और सी रूट के थ्रू इंटीग्रेट करना जिसके ऊपर चाइना की पकड़ हो। तो इस केस को अगर हम देखें, इसमें देखो 2019 से अभी तक अगर लगातार देखा जाए तो लगभग 54% का रिडक्शन देखने को मिला है इन्वेस्टमेंट में। ठीक है, इसके पीछे कई कारण हैं, जिनमें एक कारण तो बताया जा रहा है पेंडेमिक कोविड की वजह से, और दूसरा वजह जो बताई जा रही है वो ये कि चाइना जिस तरीके से अपने आसपास के एरियाज़ में एग्रेशन दिखा रहा है, उस एग्रेशन की वजह से अफ्रीकन कंट्रीज़ भी कहीं ना कहीं डरे हुए हैं कि कहीं हमारी ज़मीन कहीं ना कैप्चर कर ले चाइना। ठीक है, तो ये मुद्दा आ जाता है कि चाइना के इन्वेस्टमेंट को लेकर के अभी डिक्लाइन क्यों देखने को मिल रहा है। ठीक है, चाइना में जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के लिए जो काम करता है थिंक टैंक, उसका नाम है green B R I, belt and road initiative, जिसमें देखो वैसे तो belt and road initiative multi billion task काम करता है, जिसमें आप देख सकते हो कि 2019 में 47 बिलियन डॉलर ही इन्वेस्ट कर पाया। ठीक है ना, तो ये अपने आप 2019 से लास्ट ईयर तक की बात है, ओनली 47 बिलियन डॉलर से इन्वेस्ट कर पाया, जो कि अपने आप में प्रीवियस जो रिकॉर्ड है 2013 से लेकर अभी तक उसमें लगातार डिक्लाइन है। ठीक है, चाइना भी देखो अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को रीब्रांड करने की कोशिश कर रहा है, जिसमें एक तो ये कि पिछले महीने एक न्यूज़ हमने भी डिस्कस की थी कि जो अफ्रीकन कंट्रीज़ को जो उधार दिया हुआ है उसमें थोड़ी सी रियायत बदर बरत रहा है और साथ में अफ्रीकन कंट्रीज़ को ग्रांट देना। क्यों, इसके पीछे वजह क्या है, क्यों अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को रीब्रांड करना चाहता है चाइना, उसके पीछे है यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन ने अपनी तरफ से एक प्रोग्राम लॉन्च किया है, that is build back better world, B three W programme launch किया है जून जी सेवन की जो जून की मीटिंग थी 2021 की तब। तो ये बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड है, ये basically belt and road initiative के लिए चैलेंज है। तो इस केस में ये अपने आप में चाइना ने अपने इस बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को रीब्रांड करने की सोची है। ठीक है, और build back better world B triple B three W की अगर बात करें तो इसमें value driven, high standard, transparent infrastructure partnership की बात की, तो ये कुछ ऐसी वैल्यूज़ हैं जिसकी वजह से चाइना के ऊपर प्रेशर बन गया कि हाँ भाई मुझे भी अब कुछ नया करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये कुछ मुद्दा मुद्दा था जिसको हमने देखना था। आगे चलते हैं।
फिर देखो नेक्स्ट आर्ट, नेक्स्ट हम आ गए इकोनॉमी पेज पे। इकोनॉमी पेज पे वैसे तो कोई इतनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है नहीं, पर हाँ ये है कि अब धीरे धीरे मार्केट में टेंशन्स राइज होने लग गई है, क्योंकि यूएसए में जो इम्पैक्ट रहता है उसका असर देखो, यूएसए में कोई भी वेरिएशन आता है ना तो उस वेरिएशन का इम्पैक्ट हमें हमारे मार्केट्स पे भी देखने को मिलता है, वही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। तो इतना कुछ ज़्यादा डेप्थ, डेप्थ में जाने वाली बात है नहीं, पर हाँ एक तो ये यूएई के साथ में जहाँ तक है अगले महीने अर्ली हार्वेस्टिंग डील है वो होने के चांसेस बताए जा रहे हैं, जिसमें टारगेट ये है कि जो बायलैटरल ट्रेड है इंडिया और यूएई का उसको हंड्रेड बिलियन डॉलर्स तक ले जाया जा सके। अर्ली हार्वेस्टिंग ट्रेड एक बेसिकली एक ट्रेड डील होती है जिसमें कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होने के पहले की बात होती है, जिसमें कुछ कमोडिटीज़ को फ्रीली मूव करने के लिए अलाउ किया जाता है, ट्रेड अलाउ किया जाता है फ्रीली, ठीक है। इसके अलावा एक न्यूज़ छोटी सी यहाँ पर है, ये ऊपर गई, अर्बन एरियाज़ में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है ना वो डबल डिजिट्स में पहुंच चुकी है, और ये जो डेटा है आप देख सकते हो पिछले 17 वीक्स में अभी देख सकते हो ten, ten point zero nine percent, ये दिसंबर 12 का डेटा है, ठीक है। Ten point zero nine percent unemployment rate चल रही है शहरों में, और गाँव में चल रही है सेवन पॉइंट फोर टू। और ये रिलीज़ किया है data centre for monitoring, centre for monitoring Indian economy के द्वारा, ठीक है। देखो गांव में जो है वो तो देखो नरेगा में जितना एम्प्लॉयमेंट की डिमांड होती है उससे आइडिया लग जाता है कि यहाँ कितनी बेरोजगारी चल रही है, ओके। इसके अलावा एक चीज़ अच्छी बताई जा रही है यहाँ पर एक्सपर्ट्स के द्वारा, वो ये कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट अगर राइज हो रही है ना तो दूसरी तरफ एम्प्लॉयमेंट रेट भी धीरे धीरे बढ़ रही है, तो इसलिए ज़्यादा चिंता की बात नहीं है, पर हाँ अभी फ़िलहाल अनएम्प्लॉयमेंट रेट ज़्यादा है, इसमें कोई डाउट है नहीं। फिर देखो एल आई सी ने अभी एक नया प्लान स्टार्ट किया है धन रेखा, जिसमें ऐसा होगा कि एक प्रीमियम, देखो इंश्योरेंस तो डेफिनेटली है ही है, इसमें प्रीमियम दिया जाएगा, एक पर्टिकुलर अमाउंट होगा जो कि टाइम भी फिक्स किया जाएगा, वो पॉलिसी अपने हिसाब से आपको चूज़ करनी होगी। और इसमें मिनिमम एज कितनी हो सकती है कि इंडिविजुअल को इस फैसिलिटी, इस स्कीम को अवेल करने की, वो उम्र होनी चाहिए कम से कम नब्बे दिन, मतलब ती, तीन महीने के बच्चा भी हो सकता है, तो उससे आठ साल का बच्चा, तो इस वाली रेंज के। और मैक्सिमम रेंज कितनी जा सकती है, पैंतीस साल से लेकर के पचपन साल तक की, ठीक है। तो ये चीज़ बताई जा रही है इसमें। तो पॉइंट यहाँ पर ही आ जाता है कि अभी क्वेश्चन आ जाए कि धन रेखा रिसेंटली एक स्कीम या प्लान न्यूज़ में था, ये किससे एसोसिएटेड है, तो एल आई सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें एक बेनिफिट क्या रहेगा कि प्लान के साथ साथ में अगर आप जैसे इंश्योरेंस लेते हो तो इंश्योरेंस में तो जब कोई अनहोनी होती है तब जा कर के क्लेम होता है, बट यहाँ पर बीच बीच में एक मैच्योर पीरियड होगा छः साल का मिनिमम, और उससे ज़्यादा भी हो सकता है। उसके बाद में क्या होगा, थोड़ा थोड़ा फंड आप निकाल सकते हो। तो ये एक हाइब्रिड हो गया, मतलब इन्वेस्टमेंट भी हो गया और प्लस में एक लाइफ इंश्योरेंस टाइप कॉन्सेप्ट भी हो गया। तो धन रेखा के बारे में आप एक बार ज़रूर याद रखें, एल आई सी का ये प्रोग्राम है। आगे चलते हैं।
Explained page पे दो आर्टिकल्स है, दोनों को डिटेल में देखेंगे। एक तो रहेगा ये कि CBSE में पेपर सेट कैसे होते हैं और दूसरा आर्टिकल यहाँ पर नीचे दिया हुआ है कि बैंक और NBFC दोनों को कनेक्ट करते हुए CO-lending, दोनों साथ मिलकर के उधार देंगे, तो इसमें क्या कंसर्न्स रेज हो रहे हैं, कैसे ये काम करेगा प्रोजेक्ट या फिर ये मेथड, जानेंगे इस डिटेल में। तो चलिए देखते हैं अब डिटेल में इन दोनों को। फर्स्ट न्यूज़, फर्स्ट जो है that is CBSE के पेपर से रिलेटेड। ओके, अब इसमें देखो अभी फ़िलहाल टर्म वन एग्जामिनेशन CBSE के द्वारा अभी चल रहे हैं, तो इसमें दो कंट्रोवर्सीज निकल के आ गई। एक तो क्लास ट्वेल्थ सोशियोलॉजी का पेपर जब प्रिंट हुआ था तो उसमें ये था गुजरात के 2002 के जो दंगे हुए थे उनसे संबंधित क्वेश्चन, उसको लेकर के मुद्दा हाईलाइट हुआ था। और सेकंड कंट्रोवर्सी तब हुई जब इंग्लिश का जो टेंथ क्लास का पेपर था उसमें एक ऐसा पैसेज आ गया जिसमें विमेन डिग्निटी को कॉम्प्रोमाइज़ होते हुए देखा गया, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ। वैसे तो CBSE ने बोल दिया कि इस ऐसे को या जो ये पैराग्राफ था बोले इसको हम रिमूव कर देंगे, इस पैसेज को रिमूव कर देंगे और इस क्वेश्चन के पूरे मार्क्स ऐसे के ऐसे बच्चों को दे दिए जाएंगे। तो देखो बात ये आ जाती है कि पेपर सेटिंग का जो प्रोसेस है उसमें कौन-कौन इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। तो देखो CBSE में कोई भी पेपर अगर सेट होता है किसी भी सब्जेक्ट का तो उसके लिए दो सेपरेट पैनल्स कॉन्स्टिट्यूट किए जाते हैं, ठीक है, हर एक सब्जेक्ट के लिए, जिसमें एक तो पेपर सेटर होता है और दूसरा मॉडरेटर। मतलब एक के पास में तो पेपर सेट करवाया जाता है कि हाँ कौन-कौन से क्वेश्चन क्या वेटेज लेकर के चलेंगे, और फिर उसके बाद में उस क्वेश्चन पेपर को एनालाइज किया जाएगा दूसरे पेपर सेटर के द्वारा, या जो दूसरा पैनल है जिनको मॉडरेटर बोल रहे हैं वो ये देखेंगे कि क्या लैंग्वेज है, क्या मैसेज डिलीवर करना चाह रहा है मैसेज, या फिर जो क्वेश्चन में पूछे जाने की कोशिश की जा रही है बच्चा क्या वही चीज़ समझ रहा है। तो इन चीज़ों को देखने के लिए मॉडरेटर होते हैं। तो पेपर सेटर हो गया, मॉडरेटर हो गया। अब देखने वाली बात यह है कि क्या इन दोनों पैनल्स को एक दूसरे के बारे में पता होता है? जी बिल्कुल भी नहीं, इनके बारे में केवल बोर्ड को पता होता है, बाकी इन दोनों की तरफ में कौन इंडिविजुअल कौन से पैनल में काम कर रहा है कुछ आइडिया नहीं होता, आइडेंटिटीज हाइड रहती है, ठीक है। तो CBSE एग्जामिनेशन जो है वो कानून के तहत होती है और पेपर सेटर और मॉडरेटर जो हैं उनको दो चीज़ों पर ध्यान रखना होता है। उनकी क्वालिफिकेशन में दो चीज़ें देखी जाती है। एक तो ये कि उनके पास में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए, पीजी कोर्स किया हुआ होना चाहिए उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट या उस सब्जेक्ट से एसोसिएटेड कोई दूसरा सब्जेक्ट हो उसमें, तो पहली क्वालिफिकेशन। और दूसरी क्वालिफिकेशन कि कम से कम उनके पास में 10 साल का एक्सपीरियंस हो टीचिंग का उस पर्टिकुलर कंसर्न सब्जेक्ट जिसका वो पेपर सेट कर रहे हैं उसमें, चाहे सेकेंडरी लेवल पे हो, चाहे सीनियर सेकेंडरी लेवल पे हो, चाहे हायर एजुकेशन में हो। तो ऐसे में जो इंडिविजुअल होगा वो एक एक्सपर्ट होगा अपने आप में पेपर सेटर पैनल का पार्ट बनने के लिए, अगर वो एलिजिबल माना जाए तो। इसके अलावा स्टेट या नेशनल लेवल पे कोई भी एजुकेशन एजेंसी से एसोसिएटेड है, ठीक है, या फिर ट्रेनिंग प्रोग्राम में वो पार्टिसिपेट करते रहते हैं, ठीक है, तो वो उस और सब्जेक्ट स्पेसिफिक बात की जाएगी, ठीक है।
इसके अलावा जो अपॉइंटमेंट है दूसरे किसी पर्सन का, वो देखो चेयरपर्सन ऑफ CBSE देख सकते हैं कि हाँ कभी ज़रूरत पड़ी पैनल में किसी को एडिशनल अपॉइंटमेंट देने की, तो वो सिचुएशन पर डिपेंड करेगा। फिर बात आ जाती है क्या कोई कानून या रूल्स अवेलेबल है जिनके बेसिस पे क्वेश्चन पेपर कैसे सेट होगा ये देखना। तो पॉइंट ही आ जाता है, देखो पेपर सेटर और मॉडरेटर जो हैं वो ये ध्यान रखेंगे कि क्वेश्चन पेपर जो है वो सिलेबस के अकॉर्डिंग हो और सब्जेक्ट का जो ब्लूप्रिंट है उस पर फोकस करते हुए हो, टेक्स्ट बुक रिकमेंडेड बुक्स हैं उन्हीं पे बेस्ड क्वेश्चन हो। ऐसा नहीं कि आपने रेफरेंस बुक बड़ी बड़ी कोई एक्सपर्ट्स की जो रेफरेंस बुक्स होती है मोटे मोटी बुक्स, उनमें से क्वेश्चन पेपर उठा करके फिर क्वेश्चन बना दिया, ऐसा नहीं होगा। टेक्स्ट बुक या फिर जो रिकमेंडेड बुक्स हैं उन्हीं में से क्वेश्चन पेपर सेट किया जाएगा। तो पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन को क्वेश्चन पेपर सेट करते टाइम पे कि कहीं पर कोई भी गड़बड़, कोई एरर या फिर कोई एम्बिग्यूटी नहीं होनी चाहिए कि कहीं एक वर्ड है, एक सेंटेंस लिखा है किसी क्वेश्चन में, उसको एक बंदे ने पढ़ा तो कुछ और मतलब समझ गया और दूसरे ने पढ़ा तो कुछ और पढ़ दिया। That means clear interpretation होनी चाहिए, वहाँ पर डिफरेंसेस नहीं आने चाहिए, नहीं तो फिर बाद में वो ऑब्जेक्शनेबल इशू बन जाता है। तो ऐसे में ये दो चीज़ें हैं, इन पर ध्यान दिया जाता है जब भी कभी क्वेश्चन पेपर सेट किया जाता है। फिर तो आगे इस नॉर्मल सी बात बताई जा रही है कि क्या प्रोसेस होता है। प्रोसेस में तो देखो जी सीधी सी बात हो, क्वेश्चन पेपर सेटर जो पैनल है वो क्वेश्चन पेपर सेट कर देगा, फिर उसके बाद में क्वेश्चन पेपर सेट करने के बाद में सेकंड फेज में मॉडरेटर्स के पास पहुंच जाता है। सेकंड पैनल जो है वो फिर स्क्रूटिनाइज करते हैं कि हाँ भाई क्वेश्चन पेपर में कहीं कोई ऐसा जो लॉज हैं उनको वायलेट तो नहीं किया गया है, ब्लूप्रिंट को, डिज़ाइन को ये फॉलो किया जा रहा है, बस वही चीज़ बताई जा रही है। ठीक है, मेन चीज़ बस इतनी सी है। फिर बात यह आ जाती है कि 2021-22 का जो करंट सेशन चल रहा है इसमें कोई चेंजेस हुए हैं? जी बिल्कुल हुए हैं। पहले तो केवल बोर्ड एग्जाम एक बार हुआ करती थी, पर अब क्या हो रही है, फाइनल बोर्ड एग्जाम्स को दो पार्ट्स में स्प्लिट कर दिया, हाफ ईयरली को या फिर फर्स्ट टर्म या सेकंड टर्म नाम से दे दिया, first term and first end term exam और सेकंड एंड टर्म एग्जाम ऐसे नाम दे दिया। तो फर्स्ट एंड टर्म एग्जाम अभी चल रहे हैं और सेकंड एंड टर्म एग्जाम जो हैं वो मार्च अप्रैल 2022 में होंगे। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि अब की बार जो एंटायर पेपर है वो केवल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में ही बेस्ड है, एमसीक्यूज़ पे ही ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। इसके आगे अगर देखें फिर देखो नेक्स्ट आर्टिकल है बैंक और एनबीएफसीज को ज्वाइंट करते हुए CO-lending. ठीक है, इसके लिए देखो आरबीआई ने ये डिसीजन लिया नवंबर 2020 में। ठीक है, जिसमें एक तरफ तो बैंक्स और दूसरी तरफ जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज होती हैं, एनबीएफसीज हैं, दोनों को मिला करके और फिर बाद में लेंडिंग प्रोसेस को कंटिन्यू करना, मतलब एक टाई अप करना, एक एक कोलैबोरेशन करना। और इसका एग्जाम्पल एक है जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने एक एनबीएफसी कंपनी जिसका नाम है अडानी कैपिटल्स, इनके साथ में कोलैबोरेशन किया है और अब वो लोन दे रहे हैं गांव में किसानों को, जिससे कि वो मशीन परचेज कर सकें।
एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में मशीनरी का पेनिट्रेशन इंक्रीज करने के लिए ये प्रोग्राम इन्होंने किया है। तो बात है कि CO-lending मॉडल क्या होता है। देखो 2018 के सितंबर की बात है जब आरबीआई ने को ओरिजिनेशन ऑफ लोन्स ये प्रोग्राम अपनी तरफ से लॉन्च किया था, जिसमें कि बैंक और जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज है दोनों साथ मिलकर के और एक सिंगल एंटिटी की तरह काम करेंगे और फोकस रहेगा प्रायोरिटी सेक्टर पे। प्रायोरिटी सेक्टर में जैसे एग्रीकल्चर हो गया, या फिर आप देख सकते हो स्मॉल इंडस्ट्रीज़ हैं, एमएसएमईज़ हैं, या फिर आप देख सकते हो जो सोलर पैनल इंस्टॉलेशन है उसमें उसके लिए लोन देना। तो प्रायोरिटी सेक्टर में इनको फोकस में रखा जाता है। तो आप देख सकते हो इसमें क्या होगा, एक जॉइंट कंट्रीब्यूशन होगा क्रेडिट देने के लिए, जिसमें बैंक और एनबीएफसी दोनों साथ मिलकर के लोन भी देंगे और उसका जो रिटर्न आएगा उसके उसके भी दोनों हिस्सेदार हकदार होंगे, और अगर कोई रिस्क होगा, अगर कोई लोन डिफ़ॉल्ट होता है, उसके भी दोनों हकदार होंगे। मतलब दो एंटिटीज़ को साथ में मिला करके काम करने के लिए कहा गया है। तो इसके बाद में फीडबैक्स लिया जाता है अलग अलग स्टेक होल्डर से। तो इसमें मुद्दा क्या आ जाता है, क्यों ऐसा किया जा रहा है? तो बोला एनबीएफसी और बैंक्स, अगर इनकी बात करें तो एनबीएफसी की पेनिट्रेशन इतनी ज़्यादा नहीं है जितनी की बोला बैंक्स की है, बट एनबीएफसी को जितना हम ज़्यादा स्कोप प्रोवाइड करेंगे लेंडिंग के लिए, बोला उतना ही हम क्रेडिट जो एनवायरनमेंट है, क्रेडिट जो सिस्टम है हमारे देश का उधार लेन देन का, वो बोला अच्छा हो पाएगा, फॉर्मलाइजेशन हो पाएगा। ठीक है, तो बैंकों के पास में तो क्या बहुत सारा स्कोप अवेलेबल है, पैसा है, ब्रांचेज हैं सारी, और एनबीएफसीज जो हैं वो किसी पर्टिकुलर सेक्टर स्पेसिफिक लोन देती हैं। ठीक है, जैसे कि एग्रीकल्चर सेक्टर में देना है, एमएसएमई को देना है, तो वो एनबीएफसीज उस चीज़ के लिए काम करती है। तो ऐसे में CO-lending मॉडल ये अभी आरबीआई ने 2020 में अपनी तरफ से एक प्रोग्राम लॉन्च किया है, जिसमें फंड्स भी दोनों की तरफ से अवेलेबल होंगे और उसके बाद में लोन्स अवेल कराए जाएंगे जो भी नीडी है उनको। ठीक है, इससे क्रेडिट फ्लो आसान हो पाएगा। इसके अलावा जो अंडर सर्व्ड या अनसर्व्ड सेक्टर्स हैं, जैसे मान लो खेतों में फार्मर्स जो हैं उनको लोन अच्छे से नहीं मिल पा रहा है, उनको मजबूरन मनी लेंडर के पास जाना पड़ता है, एग्जॉर्बिटेंट इंटरेस्ट रेट के ऊपर वो जब ब्याज भी देते रहते हैं, तो उससे उनको बचाना इकोनॉमी के लिए ये अच्छा रहेगा। और अल्टीमेट जो बेनिफिशियरी हैं, जो भी लोन लेने वाले हैं, उनको अफोर्डेबल लेवल पे, मतलब कम ब्याज दर के ऊपर लोन मिल जाएगा, तो उससे बढ़िया और क्या है। तो ये फोकस है मेन। ठीक है, अब बात आ जाती है बैंक और एनबीएफसीज के बीच में टाई अप्स होगा तो उसके पीछे क्या-क्या मुद्दा है। देखो, एक मास्टर एग्रीमेंट होगा। मास्टर एग्रीमेंट का मतलब टर्म्स एंड कंडीशन लिखी जाएगी एनबीएफसीज और बैंक्स के बीच में, जो भी बैंक्स टाई अप कर रहे हैं। जैसे हम एग्जांपल देख रहे हैं एसबीआई और अडानी कैपिटल दोनों की बात, तो दोनों मिलकर के और एक प्रोग्राम सेट करेंगे, एक लीगल एग्रीमेंट होगा जिसमें टर्म्स एंड कंडीशन रखी जाएगी, जिसको मास्टर एग्रीमेंट कहा जा रहा है। जैसे कि एसबीआई की बात करें तो एसबीआई इंडिया का सबसे बड़ा बैंक है और अडानी कैपिटल्स ये ज़्यादा कोई बड़ी एनबीएफसी नहीं है, पर हाँ अडानी ग्रुप का इसमें शेयर है, इसलिए जो ऑनर है इसका वो बहुत बड़ा है, पर ये कंपनी छोटी है। तो दोनों के बीच में कोलैबोरेशन है और कोलैबोरेशन का टारगेट है फार्मर्स को लेंडिंग देना, लोन देना, जिससे कि वो ट्रैक्टर या फार्म इम्प्लीमेंट जो भी मशीन्स हैं वो खरीद सकें और उनको पैसे के लिए ज़्यादा परेशानी ना आए। एसबीआई है, आपको पता है बीस हज़ार बाईस हज़ार दो सौ तीस के लगभग ब्रांचेज हैं। एटीएम मशीन्स की बात करें तो एसबीआई की लगभग चौंसठ हज़ार एक सौ बाईस हैं। कैश डिपॉजिट मशीन्स भी बहुत सारी हैं। सत्तर हज़ार सात सौ छियासी बिजनेस कॉरस्पॉन्डेंट्स या आउटलेट्स आप कह सकते हो वो अवेलेबल हैं एसबीआई के। तो एक तरफ तो एसबीआई, दूसरी तरफ अडानी ग्रुप की बात करें, अडानी ग्रुप का जो अडानी कैपिटल्स है इसके पास में सिर्फ साठ ब्रांचेज हैं जो अभी तक केवल हज़ार करोड़ रुपए तक का लोन ही दे पाई है। ये बात अडानी की जो ये अडानी कैपिटल्स की वेबसाइट है वहाँ से रिवील होती है। तो इन दोनों का कोलैबोरेशन मिलकर के एनबीएफसी की पेनिट्रेशन राइज करेगा और साथ में एसबीआई का सपोर्ट मिलेगा। इसी साथ में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने भी अपनी तरफ से को लेंडिंग एग्रीमेंट किया है, किसके साथ में, कैप्री ग्लोबल कैपिटल लिमिटेड के साथ में, जिससे कि वो एमएसएमईज को लोन दे सके। तो सेक्टर स्पेसिफिक काम हुआ कि नहीं। अब बात यह आ जाती है कि इस को लेंडिंग में क्या-क्या रिस्क हैं। रिस्क वाली बात अगर आती है तो सीधी सी बात है कि इसमें नुकसान बैंकों को ज़्यादा होता हुआ दिखाया जा रहा है कि अगर फिर बात यह आ जाती है कि मान लो कहीं पर कोई लोन डिफ़ॉल्ट हो जाता है, लोन वापस नहीं आ रहा है, तो उस केस में 20% शेयर्स तो होंगे एनबीएफसी के और 80% होंगे बैंक्स के। इसका मतलब रिस्क किसको हो रहा है ज़्यादा, बैंकों को। एक तो ये कंसर्न रेज किया जा रहा है। दूसरा, मास्टर एग्रीमेंट में अगर देखें तो इसमें एनबीएफसी जो हैं वो अपने लोन्स जितने भी दे रखे हैं, या तो ऑलरेडी दे रखे हैं या फिर जो लोन देना है वो एनबीएफसीज डिसाइड करेंगी, और फिर एनबीएफसीज का जो डिसीजन होगा ना, उस डिसीजन को बैंक हाँ या ना कर सकते हैं। पर सवाल क्या जाता है कि जो नुकसान वाला मुद्दा है, देखो लोन किसको देना है ये डिसीजन एनबीएफसी कर रहा है, क्योंकि ये चीज़ तो हमने पहले ही क्लियर कर ली ना कि सेक्टर स्पेसिफिक लेंडिंग की जाएगी। जैसे कि अडानी कैपिटल्स की बात की तो ये एग्रीकल्चर में काम करता है। दूसरा जो यूनियन बैंक के साथ में यहाँ पर ये जो दूसरी एनबीएफसी है जिसका नाम है कैप्री कैप गोल्ड ग्लोबल कैपिटल, ये एमएसएमई पे फोकस करता है। तो लोन किसको देना है ये डिसाइड कौन कर रहा है, एनबीएफसी। और लोन देने में कंट्रीब्यूशन किसका ज़्यादा हो रहा है, बैंक का। और लॉस भी अगर होता है तो 80% लोन किसको उठाना, लॉस किसको उठाना पड़ रहा है, बैंक को। तो ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं कंसर्निंग है। पर आरबीआई की बात ऐसी है कि देखो सिंगल पॉइंट अगर इंटरफेस बन जाता है कस्टमर के लिए जिसको लोन भी मिल जाए और उसके बाद में उनको परेशानी भी ना आए, तो बोला ऐसे अरेंजमेंट्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिससे कि हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को बूस्ट कर सकें, फॉर्मलाइजेशन हमारी इकोनॉमी में और ज़्यादा ला सकें। फिर देखो बात आ जाती है कॉरपोरेट इन बैंकिंग कि अडानी ग्रुप को आपने बैंकिंग में जिस तरीके से एंटरटेन करने की बात की है उस पर सवाल उठाया जा रहा है, वो ये कि अभी कुछ दिनों पहले अभी पिछले साल की बात और एक डिबेट भी चल रहा है कि बड़े कॉरपोरेट हाउसेस को बैंकिंग सेक्टर में एंट्री मिलनी चाहिए कि नहीं। तो उस टाइम पर आरबीआई और आरबीआई के फॉर्मर गवर्नर्स, इनके बहुत सारे सवाल थे कि भाई अगर कॉरपोरेट हाउसेस को आपने बैंकिंग में एंट्री दे दी तो वो खुद ही लोन लेंगे और खुद ही लोन देंगे, तो इसमें तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा। पर आपने तो एक नया लूप निकाल लिया, नया एक गैप निकाल लिया, जिसमें ये जो CO-LENDING का ऑप्शन आपने निकाला है, इसमें एनबीएफसी तो हो गई किसकी, जो कॉरपोरेट ग्रुप है वो, और बैंक आपने ले लिए जो बैंक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है वो, तो बोले ये तो कहीं ना कहीं कॉरपोरेट हाउसेस की एंट्री हो गई इनडायरेक्टली। एक ये भी कहीं ना कहीं कंसर्न रेज किए जा रहे हैं। दूसरा, आप एनबीएफसीज को इतना प्रमोट क्यों कर रहे हो जबकि I L and F S, D H F L, S R E I और रिलायंस कैपिटल जैसी बड़ी बड़ी एनबीएफसीज हैं वो कोलैप्स कर गई पिछले तीन सालों के अंदर, उसके बावजूद भी आप एनबीएफसीज को इतना ज़्यादा प्रोस्पेक्ट मिला रहे हो। तो सवाल क्या आ जाता है, क्रेडिट फैसिलिटी को फॉर्मलाइज करना, जिससे कि जिनको भी, जो भी नीडी हैं, जिनको भी लोन की रिक्वायरमेंट है, उनको ज़्यादा ब्याज ना देना पड़े, ठीक है, और एक दूसरे को वो कॉम्प्लीमेंट कर सके, एनबीएफसीज का पेनिट्रेशन राइज हो, एनबीएफसी सेक्टर स्पेसिफिक अंडरस्टैंडिंग रखेगी तो बैंक है वो कैपिटल अवेल करा देंगे। ये पूरा मुद्दा है। और फिर उसके बाद में एसबीआई और ये जो अडानी ग्रुप का, जो अडानी कैपिटल्स का बीच का है, उस मुद्दे को यहाँ पर डिटेल में बताया हुआ है, ठीक है जी। तो देखो इस डिस्कशन में जो भी कंटेंट था उसको हमने डिटेल में देख लिया है। Thank you very much for watching this video. अब आपके लिए एक छोटी सी टास्क है, वो ये बैंक्स और एनबीएफसीज के बीच में डिफरेंस क्या है, आप उसको अंडरस्टैंड करोगे, खुद से पढ़ोगे। Okay, thank you.